खबरें तो आप बहुत देखते होंगे, लेकिन खबरों को गहराई से जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
नमस्कार, स्वागत है आपका राजस्थान संवाद में और मैं हूं आपके साथ विनीता। चुनावों के बाद चूरू का पारा कम होने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ जहां गर्मी का पारा लगातार बढ़ता जा रहा है, वहीं bjp नेता और कार्यकर्ताओं का पारा भी कम होने का नाम नहीं ले रहा। फर्जी टीसी प्रकरण में जिला प्रमुख हरलाल सहारण की गिरफ्तार के बाद bjp कार्यकर्ता आग बबूला हो गए। जिला प्रमुख की गिरफ्तारी के बाद में भाजपा कार्यकर्ताओं का गुस्सा बन सड़क तक पहुंच गया, लेकिन भाजपा कार्यकर्ता ये भूल गए कि अभी तो आचार संहिता लगी हुई है और धारा एक सौ चौवालीस लागू है। चूरू में धारा एक सौ चौवालीस लागू होने के बावजूद भाजपा पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने नागवानों के नोहरे से कलेक्ट्रेट तक रैली निकाली और सरकार के खिलाफ नारेबाजी प्रदर्शन किया। विधानसभा में प्रतिपक्ष के उपनेता rajendra rathore और मौजूदा सांसद राहुल कस्बा के नेतृत्व में सभी नियमों का उल्लंघन किया, जिसके बाद में उन्हें गिरफ्तार किया गया। तब भाजपा कार्यकर्ताओं ने भी गिरफ्तारी दी, जिसके बाद में कलेक्टर एस पी को ज्ञापन देकर जिला प्रमुख की गिरफ्तारी को द्वेषतापूर्ण बताते हुए खरी खरी सुनाई। लेकिन यहाँ सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि धारा एक सौ चौवालीस होने के बावजूद police मूकदर्शक बनी रही। police अधिकारी और जवान रैली के आगे आगे चलते रहे। ऐसे में अब सवाल यही खड़े हो रहे हैं कि police क्यों बार बार मूकदर्शक बनकर आचार संहिता का उल्लंघन करने देती है। दौसा के बाद में चूरू में भी कुछ ऐसी ही तस्वीरें देखने को मिली।
So if you want to explainer, spokesperson or testimonial video for your business or make any kind of promotional video, we are always just a call away.